सो हेलो एवरीवन, मैं धीरज और आप सभी का welcome है हमारे इस चैनल पर। तो पिछले वीडियो में हमने अनबॉक्सिंग देखी थी इस JioFi की डोंगल की। तो आज हम इसकी वेब कॉन्फ़िगरेशन के बारे में देखेंगे, इसे कैसे यूज़ किया जाता है। तो इसके लिए हमने न्यू सिम ले लिया है और इसे हमने एक्टिवेट किया है इस प्लान से, जो आप देख सकते हो मैंने स्क्रीनशॉट लगाया है, जिसमें कि 199, 249 है, 349 का प्लान है, जिसमें आपको up to four month extra data मिलेंगे। ये देख सकते हो हमें मिल चुका है फोर मंथ का एक्स्ट्रा डाटा, 120 डेज़ एक्स्ट्रा मिले हैं। तो चलिए हम अपने सिम को लगाते हैं और इसको ऑन करके देखते हैं। सो आप इसमें चाहो तो अपना ओल्ड सिम भी यूज़ कर सकते हो, जो आप अपने पहले मोबाइल में यूज़ कर रहे थे उससे भी चेक कर सकते हो। अगर प्लान का जो आपको मैंने दिखाया है जिसमें कि फोर मंथ का एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता है डाटा प्लान, तो उसके लिए आप फर्स्ट रिलायंस डिजिटल स्टोर या जियो स्टोर या अपने लोकल जो भी सिम सिम का सेल करते होंगे उनसे एक बार ज़रूर कंफर्म हो लीजिएगा, उसी के बाद रिचार्ज करवाना है इसको एक्टिवेट करने के लिए। तो चलिए अब हम इसे ऑन करके देखते हैं अपने अडेप्टर में लगा करके, और फिर मैं आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ कि इसमें जो वेब कॉन्फ़िगरेशन होता है वो कैसे होता है। अपना जो वाईफाई का पासवर्ड हो या जो भी लॉगिन क्रेडेंशियल इसमें जो दिया गया हो वेब कॉन्फ़िगरेशन का, उसे कैसे चेंज करते हैं। तो आप देख सकते हो ये हमने ऑन कर दिया है और ये कुछ 15 सेकेंड लगता है, इसमें 10 टू 15 सेकेंड लगता है सिग्नल को आने में। तो आप देख सकते हो कि अभी दोनों ग्रीन है, बट ये कुछ टाइम में वापस से रेड होगा और उसके बाद हमारा इसमें सिग्नल का स्ट्रेंथ हमें इसमें शो होगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पर भी ये रेड ब्लिंक हो रहा है और नीचे आपको ब्लू कलर से दिख रहा होगा और ऊपर आपको ग्रीन कलर का दिखने लगा है, जो कि हमारा नेटवर्क है। तो अब चलिए हम इसे कॉन्फ़िगर करके देखते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमने वाईफाई अपना ऑन किया है और यहाँ पे हमारा जो JioFi का आ रहा है, जो JioFi three seven A F three one कुछ ये आ रहा है, जो उसमें कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट करते ही आपको इसमें आपका पासवर्ड देना है। तो आपको पासवर्ड अपना ये जो बॉक्स दिया गया है ना, जो हमारे पास जो मिला था रेड कलर का बॉक्स जिसमें आया था ये, उसी के बैक साइड में आपको आपका जो वाईफाई का पासवर्ड है वो मिल जाएगा। या आपको अपने डोंगल के बैक साइड जो मैंने एक लेबल दिखाया था पिछली वीडियो में, अपने लास्ट वीडियो में, उसमें भी आपको ये मेंशन होगा। तो चलिए मैं वो इसमें एंटर करता हूँ, फिर आगे का प्रोसेस हम करते हैं। ये देखिए हमने करके कनेक्ट कर दिया है। सो आप देख सकते हो जो हमारा इंटरनेट है वो अब कनेक्टेड हो चुका है। तो चलिए मैं आपको कुछ वेब ब्राउज़र ओपन करके उसमें दिखाता हूँ कि कैसा ये वर्क कर रहा है और उसके साथ वेब कॉन्फ़िगरेशन में दिखाऊंगा, जिसमें अपना S S I D password change कर सकते हो आप ईजिली। तो ये देखिए हमने ब्राउज़र को ओपन कर लिया और ये जो भी फर्स्ट लिंक आ रहा है मैं उस पर क्लिक करता हूँ और ये देख सकते हो आप ये ओपन हो रहा है। एक्चुअली अभी स्पीड इसका उतना फास्ट नहीं है, बट सवेरे और शाम में और इसका जो अपलोडिंग स्पीड है वो परफेक्ट है। तो आप देख सकते हो मैं अब इसके ब्राउज़र पे यूआरएल में जो jio dongle dot local dot H T M L था ना, वो मैं टाइप कर रहा हूँ। इसके थ्रू ही आप अपना वो जो वेब का वो कॉन्फ़िगरेशन पेज है वो ओपन कर सकते हो। बट फर्स्ट टाइम एंटर करते के साथ आप देख सकते हो ये सर्च हो रहा है। तो इसके लिए आप अगर ऐसा प्रॉब्लम आता है तो मैं जो एक आईपी एड्रेस बता रहा हूँ वो आपको लिखना है one nine two dot one six eight dot one dot one. ये आप जब टाइप करोगे तो आपका ईजिली जो वेब कॉन्फ़िगरेशन पेज है वो ओपन हो जाएगा। तो ये देखिए जैसे हमारा ओपन हो गया। अगर आपको ये प्रॉब्लम आता है तो आप कर सकते हो, या आप स्टार्टिंग में एच टी टी पी एस भी लगा सकते हो, उसके बाद आप ओपन कर सकते हो। चलिए मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ ये जो यू आर एल था jio dongle dot local dot H T M L. So आप देख सकते हो यहाँ पे मैं अब टाइप करता हूँ jio dongle dot local dot H T M L और ये आ गया हमारा। मैं इसे एंटर करता हूँ और ये देखिए एंटर करते हैं अब ईजिली ये ओपन हो रहा है। तो आप भी ऐसा कर सकते हो अगर प्रॉब्लम आए तो one nine two dot one six eight I P address का जो यूज़ कर सकते हो। अब ये देखिए स्टार्टिंग होते ही आपको यहाँ पर जितना भी स्टेटस है आपका, अगर डिवाइस कनेक्टेड रहेगा तो ये कनेक्टेड दिखाएगा, आपका जो भी ए पी एन यूज़ हो रहा है वो दिखाएगा, यहाँ पर सारा इन्फॉर्मेशन दिखाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपका जो भी नेटवर्क का इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर अवेलेबल है। और यहाँ पर आप राइट में जब अपर में जाओगे तो आपको एक लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा। इसी लॉगिन के ऑप्शन पे आपको क्लिक करके लॉगिन करना है। तो ये देखिए लॉगिन पे क्लिक करते ही आपको आपसे ये यूज़र नेम और पासवर्ड पूछेंगे। तो इसमें आपका जो यूज़र नेम है वो एडमिनिस्ट्रेटर है और पासवर्ड भी अभी एडमिनिस्ट्रेटर है। तो ये देखिए हमने एडमिनिस्ट्रेटर लिख लिया है और पासवर्ड भी हमें एडमिनिस्ट्रेटर देना है। ये एक्चुअली आपको अपने डोंगल के बैक साइड में मिल जाएगा लेवल में, ऊपर के साइड में। तो ये देखिए हमने एंटर कर लिया और अब इसे लॉगिन करते हैं। अब ये देखिए लॉगिन करते ही आपका ये पेज जो है वो साइन इन हो गया है। और ये देखिए हमें स्टेटस शो कर रहा है, यहाँ पे सारा जो भी ऑप्शन था वो आ गया है। और ऊपर में एक हमें नोटिफिकेशन भी आया है जिसमें बोला जा रहा है कि हमें अपना जो भी ये वेब क्रेडेंशियल है उसे चेंज कर लेना। और ये देखिए लॉग आउट का ऑप्शन भी है। तो फर्स्ट हम अपना वो जो पासवर्ड है वो उसे चेंज कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए आप सेटिंग में जाके उसे कर सकते हो, डायरेक्टली सेटिंग में जाके आपको यूज़र, यूज़र के पेज पे जाना है वहाँ पे कर सकते हो, या डायरेक्टली इस जो नोटिफिकेशन आपको रेड में दिख रहा है उस पर क्लिक करना है तो आपको डायरेक्टली सेटिंग पे भेज देगा और यूज़र मैनेजमेंट के ऑप्शन पे आ जाओगे आप। आप यहाँ पर अपना ईजिली कर सकते हो पासवर्ड चेंज। ये देखिए आपका जो यूज़र नेम है वो तो एडमिनिस्ट्रेटर ही रहेगा और यहाँ पे आपको पासवर्ड में अपना ओल्ड वाला पासवर्ड देना है जो अभी फ़िलहाल यूज़ कर रहे हो, जो कि है एडमिनिस्ट्रेटर, वो हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। और आपको अपने न्यू पासवर्ड में आपका जो भी मर्जी है पासवर्ड है जो ईजिली यूज़ याद कर सकते हो या जो पर्टिकुलरली यूज़ करते हो आप उसमें आप इसमें मेंशन करो। मैं डेमो के लिए one two three four five six use कर रहा हूँ। तो ये देखिए हमने कंफर्म पासवर्ड में भी one two three four five six use किया है। और इसे करने के बाद आप अप्लाई कर सकते हो। बट ये आप देखिए नीचे कुछ और ऑप्शन दिख रहे हैं जैसे कि लैंग्वेज सेटिंग, बट इसमें अब फ़िलहाल अभी लैंग्वेज केवल इंग्लिश ही है।
और यहाँ पर देख सकते हो डिवाइस, डिवाइस सेटिंग में जिसमें कि मैनेजमेंट सेशन टाइम आउट, ये सेशन टाइम आउट पीरियड है। एक्चुअली जब तक आप यहाँ पे जो भी एंटर करोगे, ऐसे मैंने सिक्सटी मिनट कर दिया, अगर सिक्सटी मिनट के सिक्सटी मिनट तक मैं अपने डिवाइस पे काम नहीं करता हूँ, कुछ नहीं करता हूँ, तो ये हमें ऑटोमेटिकली डिसकनेक्ट कर देंगे, हमें सेशन हमारा लॉग आउट हो जाएगा। तो ये वही था, बस आपको ये करके इसे अप्लाई कर देना है। ये देखिए अप्लाइड हो चुका है और ये अबव वाला भी हम अप्लाई कर देंगे। तो ये देखिए अप्लाई करते ही हमें ये लॉग आउट कर देगा और ये बोलेगा कि हमें फिर से अपना जो लॉगिन यूज़र नेम था और जो हमने न्यू पासवर्ड बनाया है उसे डाल के हमें फिर से लॉगिन होना है। तो चलिए हम अपना जो यूज़र नेम था वो एडमिनिस्ट्रेटर वो डाल देते हैं और इसमें जो हमारा पासवर्ड है वो one two three four five six जो हमने न्यू बनाया है वो एंटर करके हम इसे लॉगिन करते हैं। तो ये देखिए हमने लॉगिन कर दिया है और लॉगिन होते ही हम वापस से सेम सेटिंग वाले पेज पे आ जाएंगे जहाँ से हम बैक हुए थे। ये देखिए हमारा सिक्सटी मिनट जो हमने किया था सेशन टाइम आउट पीरियड वो था और ये हमारा जो यूज़र मैनेजमेंट है वो खुला हुआ है पेज। तो चलिए मैं आपको एक एक करके मैं आपको अच्छे से दिखा देता हूँ कि इसमें और कौन-कौन सा ऑप्शन है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ये मैं एक्चुअली अपने मोबाइल का जो स्क्रीन रिकॉर्डर है वो यूज़ कर रहा हूँ ताकि आपको क्लियरली दिख सके। ये देखिए आपको यहाँ पे स्टेटस में आना है, आपको जो फर्स्ट वाला ऑप्शन था उसमें आपको अपना जो कि डीएनएस है वो था कनेक्शन वाले में। इस वाले में स्टेटस में आपको सारा इन्फॉर्मेशन लैन का होगा, जैसे एलटी वाले में ऊपर में था आपका जो एक्टिव कनेक्शन है वो शो कर रहा होगा। लैन में आपको आपका जो भी कितने यूज़र इसमें कनेक्टेड हैं, जैसे अभी number of user connected one दिखा रहे हैं। आपका वाईफाई चैनल, आपका कौन सा सिक्योरिटी यूज़ हो रहा है, आपके जो भी यूज़र कनेक्टेड उसका डिवाइस क्या है, वो सारा इसमें आएंगे। और आपका जो ये वाईफाई का है इसमें आपको जो भी आईपी अलॉट हुआ है I P V six, I P V four वो होगा। और ये देखिए आपका जो डिवाइस के बारे में है, अगर वो इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो आपको इसमें मिल जाएगा। जो हमारा मेन है वो सेटिंग ऑप्शन में है, तो चलिए हम इसे देखते हैं। सो आप देख सकते हो हमारा जो ये एल टी सेटिंग है ये एक्चुअली नेटवर्क प्रोवाइडेड है, जिसमें कि आपको सिम पिन फीचर डालना होगा। उसको डालते ही आप इसे इनेबल या डिसेबल कर सकते हो। ये आपको जनरली जीरो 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 होता है या वन टू थ्री फोर होता है, तो हमारे केस में ये वन टू थ्री फोर है। और जो ये आपका जो नेक्स्ट ऑप्शन है उसमें जो ए पी एन है वो ऑटोमेटिक रखना है या मैनुअल रखना है। तो अगर आपको यहाँ पे ए पी एन चेंज करना है तो आप मैनुअल करके कर सकते हो, अगर केवल I P V six पे चलाना है तो आप वो भी यहाँ से कर सकते हो। तो हम इसे अभी फ़िलहाल ऑटोमेटिक रहने देते हैं। अगर आपको एल टी सेटिंग अपना चेंज करना है तो जियो का वन टू थ्री फोर है और ये पिन आपसे हमेशा मांगा जाएगा जब भी आपका डिवाइस ऑन होगा। सो आप देख सकते हो अब हम लोग नेटवर्क मोड में आ चुके हैं, जिसमें कि आपका मेन ऑप्शन है मैक एड्रेस फिल्टर। अगर आप इसे एनेबल कर देते हो और केवल उसका मैक एड्रेस सेलेक्ट करते हो जिसको आपको नेट एक्सेस देना है, तो केवल उसी में आपको नेट एक्सेस मिलेगा, बाकी किसी डिवाइस को आप इसके थ्रू कनेक्ट नहीं कर सकते हो। तो ये थर्ड हमारा है वाईफाई सेटिंग ऑप्शन, जिसके थ्रू आप अपना एस एस I D जो कि डोंगल का नेम है वो चेंज कर सकते हो, और जो कि आपको पासवर्ड मिला हुआ है इसके साथ आप अपना न्यू पासवर्ड क्रिएट कर सकते हो पुराने वाले को चेंज करके। तो चलिए अब हम वो अपना इसमें एस एस I D है वो चेंज करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये जो भी आपका जो एस एस I D है उसे डिलीट करके आपको जो भी न्यू नेम देना है आप वहाँ पे दे सकते हो। तो जैसे कि मैं यहाँ पर अपना नेम दे रहा हूँ धीरज, ये देखिए मैंने दे दिया है। सो आप देख सकते हो जो हमारा जो न्यू एस एस I D है वो धीरज नेम से क्रिएटेड हो चुका है। और जो इसमें आपको बैंडविड्थ मिलता है वो अप टू 2.4 गीगाहर्ट्ज़ तक मिलता है, 5 गीगाहर्ट्ज़ सपोर्टेड नहीं है। और ये डब्ल्यू एम एम है जो वाईफाई मल्टीमीडिया है, इसको आपको एनेबल ही रखना है। और ये ट्रांसमिशन पावर सिग्नल स्ट्रेंथ है, आपको लो टू हाई कर सकते हो। और जो ये सिक्योरिटी है W P A two P S K, इसको आपको चेंज नहीं करना है। अगर आप इसे डिसेबल कर दोगे तो आपका कोई भी नेट एसेस कर सकता है, क्योंकि वो आपसे की नहीं मांगेगा। और यहाँ पर कुछ आपका इंक्रिप्शन की दिया गया है और ये देखिए नीचे सिक्योरिटी की है जिसको आप चेंज कर सकते हो, आप कुछ अपना ईजी सा बना सकते हो जो आपको रिमेंबर रहे। ये देखिए हमने इसमें one two three four five six लिख दिया है। और नीचे आपका जो S S I D broadcast है, अगर आप इसको डिसेबल कर दोगे तो जो हमने बनाया ना धीरज नेम वो आपको शो नहीं करेगा अगर आप इसे डिसेबल कर दोगे। और वाईफाई मोड अगर इसे डिसेबल करते हो तो ये आपका वाईफाई भी शो नहीं करेगा। तो ये देखिए हमने इसमें बोला जा रहा है कि एट कैरेक्टर्स का होना चाहिए की, तो हम इसमें सेवन एट और इसमें लिख देते हैं seven eight, actually one two three four five six seven eight. Actually ये डीमो के लिए है, आप अपने हिसाब से बनाना। अप्लाई करने के बाद आपको इसमें ओके कर देना है। तो ये देखिए हम इसमें ओके कर देते हैं। तो ओके करते ही जो भी आपका ये पेज है वो लॉग आउट हो जाएगा। एक्चुअली आपका नेट ही डिस्कनेक्ट हो जाएगा, क्योंकि आपका जो भी न्यू नेम से एस एस I D बन चुका है वो धीरज है, उसका पासवर्ड भी चेंज हो चुका है पिछला वाला। तो ये देखिए मैं आपको वापस से कनेक्ट करके दिखाता हूँ, ये धीरज आ रहा है और इसमें आपको अपना पासवर्ड लिखना है। तो हम इसमें हमारा जो पासवर्ड था one two three four five six seven eight है, वो इसमें एंटर कर देते हैं। ये देखिए हमने एंटर करके कनेक्ट किया और ये कनेक्टेड हो गया है हमारा नेट। तो हम वापस से अपने ब्राउज़र में जाते हैं और ये देखिए हम लोग वापस वहीं पर आ गए अपने वाईफाई सेटिंग वाले ऑप्शन में। सो आप देख सकते हो हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो स्टोरेज का है। इसमें आपको लोकल और वाईफाई स्टोरेज मिलता है। ये आपको यूज़ तभी पड़ेगा अगर आपने डोंगल में मेमोरी कार्ड को लगाया हुआ है, तभी आपको इसका यूज़ पड़ेगा। लोकल में आपका as a pen drive use होगा ये, और वाईफाई में आप through the wireless network upload और डाउनलोड दोनों कर सकते हो। आप अपने पीसी पे या अपने लैपटॉप पे इसको डाटा को रिट्रीव कर सकते हो। ये रहा हमारा यूज़र मैनेजमेंट जो मैंने आपको फर्स्ट में बताया है। इसके थ्रू आप अपना एडमिनिस्ट्रेटर पासवर्ड को चेंज कर सकते हो, जो कि वेब कॉन्फ़िगरेशन में यूज़ होता है। तो मैंने आपको ये पहले दिखा दिया। ये आपका फर्मवेयर मैनेजमेंट है, इसके थ्रू आप अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट कर सकते हो। जो भी आपको अपडेट करना है इसके लिए आपको अपना जो भी इसका जो फाइल है आपको इसके साइट से रिट्रीव करना होगा, उसके बाद ही आप इसको ब्राउज़ करके उसमें अपडेट कर सकते हो। और ये रहा कॉन्फ़िगरेशन बैकअप ऑप्शन। एक्चुअली ये अपना जो भी ये सेटिंग है उसका बैकअप रखना चाहते हो तो यहाँ से रख सकते हो। और ये देखिए आप यहाँ पे हमारा ये आ चुका है, ये कॉन्फ़िग बैक बिन बन के ये हमारा बैकअप फाइल है। इसको हम बाद में ये कॉन्फ़िगरेशन रिस्टोर के जो ऑप्शन दिख रहा है ना आपको, इसमें हम इस फाइल को यूज़ करके कर सकते हैं।
और लास्ट ऑप्शन में आप देख सकते हो हमारा U P N P setting, actually ये universal plug and play play protocol है। इसके थ्रू अगर सेम नेटवर्क पर आपका मल्टीपल डिवाइसेस कनेक्टेड है तो वो ऑटो कॉन्फ़िगर हो जाते हैं, वो खुद ब खुद अपना आईपी एड्रेस असाइन कर लेते हैं। ये एक्चुअली आपको पोर्ट एनेबल भी करने में आपको काम आएगा, जैसे पोर्ट फॉरवर्ड ये जो एनेबल करना है, ये अगर आप गेमिंग करते हो प्ले स्टेशन पर या एक्सबॉक्स पर तो आपको पोर्ट को एनेबल करना पड़ता है कनेक्शन के लिए, तो उसके थ्रू आप इसे कर सकते हो। तो आपको अगर ज़्यादा हेल्प चाहिए तो आप यहाँ पे हेल्प पे क्लिक करके आप इसे देख सकते हो, आप अपने पीसी में कैसे कॉन्फ़िगर करोगे इस पोर्ट को, पोर्ट फॉरवर्डिंग जो है पोर्ट कैसे इनेबल होता है। तो यही था इसमें। और जो हमारा जो लास्ट है ये वाईफाई डिस्क है, इसमें आपका अगर एसडी कार्ड आपने यूज़ किया है अपने डोंगल में तो आपको जो भी कंटेंट है आपका जो भी है वो यहाँ पर शो होगा और उसके थ्रू आप उसे आगे भेज सकते हो वाईफाई के थ्रू, या उसे डिलीट करना है जो भी करना है आप कर सकते हो। और ये लास्ट हमारा है लॉग आउट का ऑप्शन, इससे होगा लॉग आउट। और ये चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ इसका जो स्पीड टेस्ट मैंने किया था कुछ, तो ये मैं एक आपको करके दिखा रहा हूँ। तो एक्चुअली इसका जो दोपहर के टाइम है वो इतना स्पीड नहीं रहता है, बट सवेरे या रात को इसका जो स्पीड है वो बहुत अच्छा है। और अपलोडिंग स्पीड की बात करें तो वो बहुत अच्छा है। अगर आप गेमिंग में स्ट्रीमिंग करना चाहते हो तो ये आप कह सकते हो कि एवरेज से कुछ अच्छा है। ये आपका जो अपलोडिंग होगा वो बहुत ही स्मूथ होता है अगर आप लाइव करते हो तो। तो ये देखिए इसका अपलोडिंग स्पीड है वो हमेशा अच्छा ही रहता है। और ये आपके लोकेशन पे भी डिपेंड करता है कि आपका जो स्पीड है वो कैसा होगा, तो आप वो देख लेना। अगर आप पहले से जियो का सिम यूज़ कर रहे हो अपने मोबाइल पर तो उसका स्पीड फ़िलहाल अभी कैसा है, तो बस उससे कुछ व कुछ फ़र्क आपको इसमें ज़रूर महसूस होगा। तो होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सो आप देख सकते हैं ये दोपहर के टाइम का स्पीड टेस्ट है कुछ, जो कि आपको फर्स्ट कॉलम में डाउनलोडिंग स्पीड दिख रहा होगा और सेकंड कॉलम में आपको अपलोडिंग स्पीड दिख रहा होगा। तो फिलहाल अभी वो इतना अच्छा नहीं है क्योंकि ये वेरी करता रहता है टाइम टू टाइम और ये हमारे लोकेशन पे भी वेरी करता है। तो आप अपना देख लेना लेने से पहले अपने जियो सिम का कैसा वो परफॉर्मेंस है। तो होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching.